लोग डाउन के चलते जहां लोगों के काम काज बंद हो रहे हैं वहीं दूसरे राजियों में काम कर रहे हैं लोग भी अपने घरों की और लोटना शुरू हो गए हैं मद्या परदेश से पंजाब के लिए चले कुछ यूवग जब जुलाना पहुँचे तो उन्होंने बताया कि वे पिछले दत दिन से साइकल पर अपना सफर कर रहे हैं इन लोगों ने अपने पैसे से ही साइकल खरे दी और उसके बाद फिर घर के लिए निकल पड़े जुलाना पहुचने के बाद जल्द ही पंजाब अपने घर पहुचने की खुशी भी इन यूवगों के चेहरे पर दिखाई दे रही थी इन्होंने बताया कि रास्ते में कुछ थानों पर उन्हें परशानी भी आई लेकिन अब वे अपने घर के नजदीक पहुच गए हैं और जल्द ही अपने घर भी पहुच जाएंगे तो रास्तिम किसी तरह को परेशाने की आई थोड़ी बहुत है कभी किसी ने खिलावी दिया बहुत अच्छे आदमी मिल गई कुछ बस ऐसे कभी बिसकुट खा लिया है कोई नमकीन अगेरा खा लिया वससे टाम पास करके आगी तो अब कैसे लग रहे जैसे आप गर के नस कोई कोई ना कोई देता था तो खा लेते हैं नहीं तो अब गरके नस दीख पहुचके कैसा लग रहे हैं आज हम आपको एसे युवाउं से रुप रूकर वहना चाहते हैं जो कि MP में काम करते हैं और MP से चलकर आज इन्होंने 10 दिन हो गया है अपने पैसे से इन्होंने cycle ली और किसी पर निर्वर नहीं रहे नहीं इन्होंने सरकार की किसी साधन की बाठ देकी इन्होंने अपने पैसे से एक एक bike जो cycle है वो खरीदी और उसी पर आज 10 दिन होगे ये लोग अपने घर की तरफ चल रहे हैं ये लोग MP से बताया चल रहे हैं और आज ये जुलाना अर्याना का जुलाना वहां से क्रोश होके अब ये पंजाब के पटियाला में जा रहे हैं मैं आपको एक बार फिर दिखाना चाहूँगा घर जाने की चाहा इन लोगों की हिम्मत काविले तारीफ है जो इन्होंने अपने पैसे से साइकल खरीद कर आज ये अपने घर की और चल रहे हैं फार्ट नाइन टीवी के लिए जुलाना से विजेंदर सिंग